आप सभी का स्वागत है हमारे इस चैनल पर, the Himalayan study YouTube channel पर। और इस समय की न्यूज आई है, JSSC में ऑनलाइन आवेदन शुरू हो चुके हैं और इसमें न्यूनतम योग्यता दसवीं और बारहवीं मांगी गई है और पदों की संख्या नौ सौ इक्यानवे है। और इसके बाद सूचना होगी वीडियो में उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड की ओर से। और मध्य प्रदेश में सभी राज्यों के अभ्यर्थी आवेदन कर सकते हैं, ये आदेश आ चुका है। और जो लोग नए हों हमारे इस चैनल पर, वह सब्सक्राइब जरूर कर लें हमारे इस चैनल को और बेल आइकन के बटन को प्रेस करना ना भूलें ताकि आपको इसी प्रकार की ऑथेंटिक जानकारियाँ मिलती रहें। तो देख सकते हैं आप ये JSSC में कर सकते हैं आवेदन इच्छुक अभ्यर्थी। और इसमें पदों की संख्या है नौ सौ इक्यानवे पद हैं। और इसमें दे रखा है सब डिवीज़न क्लर्क और स्टेनोग्राफर के पदों पर मौका। और आयु सीमा की बात करें तो इसमें दे रखा है न्यूनतम 18 वर्ष मांगी गई है और अधिकतम आयु वर्गानुसार निर्धारित की गई है। आयु सीमा में छूट नियमानुसार लागू होगी। और पात्रता में दे रखा है, इसमें साफ साफ दे रखा है कि उम्मीदवारों ने किसी भी मान्यता प्राप्त बोर्ड से दसवीं और बारहवीं उत्तीर्ण कर रखा हो। और विस्तृत विज्ञापन के लिए आप लोग जो हैं वेबसाइट पे जाके चेक कर सकते हैं। आपको हम दिखाएंगे इसमें वेबसाइट। और आप लोग हमारे इस चैनल को लाइक करना ना भूलें और ज़्यादा से ज़्यादा ग्रुप में आप लोग वीडियो शेयर कर दिया करें ताकि सभी को ही जानकारी मिल जाए। तो इसके बाद हम देखते हैं आगे इसी के संबंध में महत्वपूर्ण जानकारी। तो देखिए इसमें दे रखा है चयन प्रक्रिया, यानी कि आयोग द्वारा कंप्यूटर आधारित परीक्षा सीबीटी के माध्यम से परीक्षा कराई जाएगी और इसमें मुख्य परीक्षा संपन्न कराई जाएगी जिसमें एक पेपर शामिल होगा। और इसमें नर्सिंग से संबंधित 120 प्रश्न पूछे जाएंगे और सभी प्रश्न आपके बहुविकल्पीय प्रश्न होंगे। और इसमें नेगेटिव मार्किंग का प्रावधान होगा एक बटा चार। और मुख्य परीक्षा के आधार पर आपकी मेरिट लगाई जाएगी। और आवेदन की अंतिम तिथि 19 जून 2022 बताई गई है। और आवेदन शुल्क इसमें सौ रुपये निश्चित किया गया है। और देख सकते हैं आप ये वेबसाइट पे जाके आप लोग विस्तृत जानकारी।
तो इच्छुक अभ्यर्थी इसके लिए आवेदन कर सकते हैं। और इसके बाद हम देखेंगे आगे कुछ महत्वपूर्ण जानकारियाँ और आई हैं, जो कि भर्ती संबंधी जानकारियाँ हैं, क्योंकि इस चैनल के माध्यम से भर्ती संबंधी महत्वपूर्ण जानकारी आपको दी जाती हैं और सबसे सटीक जानकारी आपको। तो आगे हम देखेंगे इसके बाद महत्वपूर्ण जानकारी आई है मध्य प्रदेश से। तो देखिए आज के समाचार पत्रों के माध्यम से जानकारी दी गई है और इसमें दे रखा है भास्कर संवाददाता इंदौर से ये न्यूज आई है, यानी कि बाहरी अभ्यर्थियों के लिए अब रोजगार पंजीकरण अनिवार्य नहीं होगा। यानी कि जो रोजगार के लिए रजिस्ट्रेशन कराना पड़ता था मध्य प्रदेश में, तभी अभ्यर्थी आवेदन कर सकते थे। तो इसका मतलब मध्य प्रदेश के अलावा अन्य राज्यों के अभ्यर्थी मध्य प्रदेश में आवेदन नहीं कर सकते थे, लेकिन कोर्ट का आदेश आ चुका है, अब अन्य राज्यों के अभ्यर्थी भी मध्य प्रदेश में आवेदन कर सकते हैं। तो देख सकते हैं आप, ये मध्य प्रदेश लोक सेवा आयोग ने अपनी बड़ी भूल सुधार ली है। जैसा कि आपको ज्ञात होगा कि यहाँ पर पीसीएस के आवेदन मांगे गए थे और बाहरी राज्यों के अभ्यर्थियों को मौका नहीं मिला था, तो इसके लिए दोबारा ऑनलाइन आवेदन प्रारंभ हो चुके हैं, क्योंकि इसमें दे रखा है कि हाई कोर्ट के आदेश के आधार पर यानी कि कोई भी अन्य राज्य के अभ्यर्थी यहाँ पर आवेदन कर सकते हैं। और इसमें दे रखा है कब से कब तक आप लोग जो हैं आवेदन कर सकते हैं, यानी कि 2 मई से 11 मई तक ये दोबारा जो है अभ्यर्थियों के लिए यानी कि चयन प्रक्रिया के लिए आधार खोल दिया गया है। ऐसे अभ्यर्थी जो अन्य राज्यों के हैं सभी इसमें आवेदन कर सकते हैं। अब इसमें मध्य प्रदेश में रोजगार रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य नहीं है। तो जैसा कि इसमें दे रखा है, देख सकते हैं आप लोग। और इसके बाद हम बात करते हैं, देखिए इसके बाद सूचना आई है, उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड ने सब इंस्पेक्टर, नागरिक पुलिस और समकक्ष पदों पर भर्ती में अभ्यर्थियों के फिजिकल स्टैंडर्ड टेस्ट और डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन राउंड के लिए एडमिट कार्ड जारी किए हैं। उप निरीक्षक लिपिक संवर्ग में कुल तेरह सौ उनतीस पदों पर भर्ती के लिए यानी कि चार हज़ार दो सौ सतासी और अभ्यर्थियों को अभिलेखों की जांच और शारीरिक मानक परीक्षा देने का मौका मिलेगा। उनकी परीक्षा 20 और 21 मई को आगरा, कानपुर और वाराणसी, प्रयागराज, गोरखपुर, मेरठ, बरेली में प्रस्तावित हैं।
तो इसके बाद हम देखते हैं आगे। तो देखिए इसमें दे रखा है उत्तर प्रदेश पुलिस भर्ती एवं प्रोन्नति बोर्ड के अध्यक्ष यानी कि डीजी आर के विश्वकर्मा ने बताया है कि उपनिरीक्षक लिपिक संवर्ग में भर्ती के लिए ऑनलाइन आवेदन के लिए यानी कि लिखित परीक्षा 4-5 दिसंबर 2021 को हुई थी। परीक्षा में उत्तीर्ण कुल चार हज़ार पाँच सौ तिरसठ अभ्यर्थियों को अभिलेखों की जांच व शारीरिक मानक परीक्षा के लिए बुलाया गया था, जिसमें लगभग 45 प्रतिशत अभ्यर्थी निर्धारित योग्यता पूरी नहीं कर सके। तो देख सकते हैं आप ये 45 परसेंट अभ्यर्थी निर्धारित योग्यता पूरी नहीं कर सके हैं। और इसी के संबंध में आगे जानकारी दी गई है। तो देखिए इसमें दे रखा है श्रेष्ठता और आरक्षण के प्रावधानों को ध्यान में रखते हुए फिर से चार हज़ार दो सौ सतासी अभ्यर्थियों को अभिलेखों की जांच और शारीरिक मानक परीक्षा परीक्षण के लिए चयनित किया गया है। अब चयनित अभ्यर्थियों के अभिलेखों की जांच व शारीरिक मानक परीक्षा 20 और 21 मई को जोनल मुख्यालय के जिलों आगरा, कानपुर नगर, वाराणसी, प्रयागराज और गोरखपुर, मेरठ और बरेली में प्रस्तावित हैं। तो देख सकते हैं आप ये महत्वपूर्ण जानकारी आई हैं और कोई अन्य जानकारी मिलेगी भर्ती संबंधी तो आपको इसी चैनल के माध्यम से वीडियो बनाकर जानकारी दे दी जाएगी। धन्यवाद।